तो चलिए फ्रेंड क्वेश्चन को करते हैं। पहला पहला स्टेटमेंट को देखिए, इसका आंसर कैसे करना है, गिव आंसर। इसमें क्या बोला गया कि if only conclusion one true हो ना तो वन आंसर कर देंगे, if only conclusion two true हो तो टू आंसर कर देंगे, इफ आइदर कंक्लूजन वन और टू ट्रू हो, आइदर और लग जाए, अगर आइदर और लग जाए तो थ्री आंसर कर देंगे, और अगर नाइदर नॉर लग जाए तो फोर आंसर कर देंगे, और अगर बहुत सही हो जाए तो फाइव आंसर कर देंगे। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट को उठाते हैं। पहला स्टेटमेंट में देखिए जो स्टेटमेंट दे दिया गया है, इनइक्वालिटी का सिंबल और इक्वालिटी का सिंबल, पाँच सिंबल मैथमेटिकल सिंबल इसमें इंक्लूडेड है। तो पहला कंक्लूजन में क्या बोला गया, पहला क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर पिक करते हैं। फ्रेंड पहला क्वेश्चन को पिक करते हैं। पहला क्वेश्चन में जो है कंक्लूजन क्या बोला गया, m greater than equal to r। अब देखिए ध्यान से, m equal to a, a greater than equal to e greater than equal to r। हम r को उठा के सीधे ले जाकर a के जगह में रख देंगे, r को उठाकर। तो बताइए m greater than equal to r होगा कि नहीं होगा? यहां भी ग्रेटर देन का सिंबल, यहां भी ग्रेटर देन, यहां इक्वल टू, इक्वल टू। देखिए हर सिंबल में भारी होता है कौन सा सिंबल, इक्वल टू का सिंबल। इक्वल टू का सिंबल हर सिंबल पर भारी होता है, यानी कि सबसे बड़ा इक्वल टू का सिंबल, इक्वल टू का सिंबल में सारा सिंबल समा सकता है। तो ध्यान दीजिए, एक चीज और बता देते हैं वेन डायग्राम में। अगर मान लिया जाए ये सबसे बड़ा सर्कल अगर इक्वल टू का है तो ये छोटा वाला जो सर्कल है वो लेस देन और ग्रेटर देन इक्वल टू का होगा। ठीक है, तो यही आपको ध्यान रखना है। तो आप चलिए, जो बोला गया क्या m greater than equal to r, ये बिल्कुल सही हो गया, पहला सही हो गया कंक्लूजन। दूसरा कंक्लूजन क्या बोला गया, y greater than equal to a। अब देखिए ध्यान से, y यहां पर दिया गया है और कहीं y नहीं दिया गया है, और e के साथ उसका रिलेशन दिखाया गया है। तो हम क्या देखेंगे कि e greater than equal to a देखेंगे, लेकिन e less than equal to a है फ्रेंड, ग्रेटर देन तो दिख ही नहीं रहा है, तो y ग्रेटर देन a होगा क्या? देखिए इसको ब्रेक कीजिएगा, y greater than equal to e, तो y greater than equal to e, तो हम लोग क्या देखेंगे कि e greater than equal to a देखने का कोशिश करेंगे दूसरा स्टेटमेंट में, ठीक है ना। तो e less than equal to a दिख रहा है, आप अगर इसको ऐसे लिखिएगा y greater than equal to E और e less than equal to A, और इसमें अगर हम बोलें कि y greater than a, ऐसे होता है क्या? नहीं होता है, कंसेप्ट में भी बताए थे, तो ये गलत हो गया। तो ओनली कंक्लूजन वन सही हुआ। तो एक नंबर में क्या हो गया, पहला सही दूसरा गलत, only one, only one true हो गया। समझ में आया फ्रेंड? चलिए दूसरा उठाते हैं। देखिए फ्रेंड दूसरा क्या बोल रहा है, सेम ही स्टेटमेंट में दूसरा कंक्लूजन है, दो कंक्लूजन था, तो कंक्लूजन दूसरा का पहला पार्ट में c equal to Y है। अब देखिए c यहाँ पर है और y दूसरा स्टेटमेंट का दूसरा पार्ट में, स्टेटमेंट के दूसरे पार्ट में दिया गया है। तो c equal to जब y है तो आ, हम लोग क्या देखेंगे, y है यहाँ पर तो e है, तो e का देखेंगे रिलेशन, तो c less than e यहाँ पर बन रहा है। क्या बन रहा है, c less than e, ठीक है। हुआ क्या, c less than e बन रहा है, दोनों ही एक ही तरफ मतलब मुंह करके खड़ा है, तो c less than e यहां से बन गया और यहां से e less than क्या है, c less than e बन गया यहां से, और यहां पर e less than equal to y है, और बोल क्या रहा है c equal to y, c equal to y कभी नहीं होगा, c less than y होगा, c equal to y कभी नहीं होगा, ये सही होगा। जबकि बोला क्या गया है c equal to y, तो ये तो गलत हो गया ना। तो दो नंबर का क्वेश्चन में क्या हो गया फ्रेंड, पहला नंबर गलत है, दूसरा नंबर को चेक करते हैं, c less than y। अब देखिए c less than y एक नंबर वो सही हो गया, तो ओनली टू, क्या हो गया, only two is true. Friend समझ में आया? चलिए हम लोग नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या दिया गया है फ्रेंड, देखिए स्टेटमेंट दिया गया है, इसमें बेस्ट क्वेश्चन को करते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है थर्ड कंक्लूजन का पहला number L less than S, L less than S. अब ध्यान दीजिए L less than हमको क्या देखना है, S। एक ही स्टेटमेंट में मिल रहा है, दूसरा स्टेटमेंट में भी L दिख रहा है, लेकिन पहला स्टेटमेंट में भी दिख रहा है, तो जहां पहले दिख रहा है वहीं चेक करेंगे L less than S। अब इसके बीच में देखिए कि कोई भी सिंबल एक दूसरे के अपोजिट है क्या, बिल्कुल ये देखिए और ये देखिए एक दूसरे के अपोजिट हो गया, यहाँ भी देखिए, और जैसे ही अपोजिट हो जाता है तो इस स्टेटमेंट से तो आंसर मेरा क्लियर नहीं हुआ। एक बार दूसरा स्टेटमेंट से भी देख, देख लेते हैं। दूसरा स्टेटमेंट में L को पकड़ेंगे और देखेंगे कि L less than S, तो ये तो सीधे ग्रेटर दिखा रहा है L के जस्ट बाद, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो फ्रेंड ये क्या हो गया, मेरा पहला गलत हो गया, तीन नंबर का पहला गलत हो गया। हम लोग दूसरा चेक करते हैं जिसमें क्या दिया गया है, E greater than W, E greater than W दिया गया है। अब देखिए ध्यान से, E greater than W, ये E है और <clears throat> दूसरा स्टेटमेंट में, पहला स्टेटमेंट में ई दिया गया और डब्लू दूसरा स्टेटमेंट में दिया गया है। पहला में तो डब्लू दिया ही नहीं गया है। तो हम लोग क्या देखेंगे, डब्लू को पकड़ने के लिए आइदर जे को पकड़ेंगे या एल को पकड़ेंगे। लेकिन आप देखिए कि dub E greater than W है, जबकि डब्लू लेस देन ई है। उसी को दूसरे तरफ से देखें तो हम लोग क्या कर सकते हैं, डब्लू लेस देन ई है तो डब्लू ग्रेटर देन वाला जे को नहीं पकड़ेंगे, किसको पकड़ के चलेंगे, एल को पकड़ के चलेंगे। हम लोग डब्लू लेस देन एल लेके चलते हैं, less than equal to L, तो एल को पकड़ के चलते हैं और एल यहाँ पर हम लोग ने पकड़ लिया। अब जैसे ही एल को पकड़े हैं फ्रेंड, क्या देख रहे हैं कि एल और ई के बीच में तीन सिंबल है, उसमें से दो सिंबल एक दूसरे के अपोजिट खड़ा है, एक दूसरे को फेस करके खड़ा है, इसका मतलब लेस देन यहाँ देखिए, तो ये गलत हो जाता है फ्रेंड इस तरह में, और इस तरह से ये भी गलत हो गया, तो ये नाइदर नॉर हो गया फ्रेंड। नाइदर नॉर कितना नंबर में फ्रेंड, फोर नंबर में, तो फोर नंबर हो गया मेरा। नेक्स्ट चार नंबर का देखिए, पहला चार नंबर का कंक्लूजन में पहला जो दिया गया है जे लेस देन एम दिया गया है, तो जे लेस देन एम देखेंगे तो जे देखिए पहला दूसरा पार्ट में है और पहला पार्ट में एम है। जे लेस देन एम को कंसीडर करने के लिए हमको ये देखना होगा कि दूसरा में डब्ल्यू और एल में से कौन सा है, जो भी होगा मेरा काम चल जाएगा। तो हम यहाँ पे देखने का कोशिश करते हैं तो डब्ल्यू तो नहीं दिखता लेकिन एल दिख जाता है, तो जे लेस देन एल को लेकर आप चलिए, तो जे जो होगा वो एल से तो छोटा होगा ही होगा, क्योंकि छोटा और बराबर दोनों है जे एल से, तो जे एल से छोटा और बराबर दोनों है, तो एल को देखिए, एल क्या ई से छोटा है, सॉरी एल क्या एम से छोटा है, एल एम से छोटा और बराबर दोनों है, तो इसका मतलब पार्शियली ये क्या हो रहा है मेरा, ट्रू हो रहा है। तो जब पार्शियली ट्रू हो तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, इसको हम लोग लिख लेंगे पार्शियली ट्रू। ये क्या हो गया, पार्शियली ट्रू हो गया। ये देखिए पहला पार्शियली ट्रू हो रहा है, फुल्ली ट्रू नहीं कह सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। और जहां पर पार्शियली ट्रू आया आप ध्यान दीजिएगा कि वहां पे मोस्ट प्रोबेबली ये चांस है कि आइदर और पकड़ेगा। अब देखिए जे लेस देन एम हो गया, जे इक्वल टू एम को देखिए आप, तो फिर से आप कंसीडर कीजिए ना वही जे, जे इक्वल टू भी एल हम ले सकते हैं क्योंकि लेस देन और इक्वल टू दोनों है। और यहाँ पर भी देखिए ना L less than equal to M है तो इक्वल टू भी एम ले सकते हैं, जबकि लेस देन तो एम यहाँ पर पहला में ले चुके थे, पहला में, और दूसरा में इक्वल टू एम ले लिए। तो बताइए ये भी पार्शियली ट्रू हुआ कि नहीं हुआ? हो गया। और जब ऐसा होता है फ्रेंड तो हम लोग लगाते हैं आइदर वन और two, not both at the same time but either और, आइदर वन और टू। तो ये हो गया आइदर वन और टू मेरा थर्ड नंबर ऑप्शन में दिया गया है। फ्रेंड हो गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेटमेंट को देखिए और कंक्लूजन को रीड कीजिए। क्या दिया गया? ओ ग्रेटर देन डी दिया गया है। देखिए एक ही स्टेटमेंट दिया है, कहीं ब्रेक नहीं किया गया है, तो आसानी से आप इसको कर पाएंगे। ओ ग्रेटर देन डी को देखना है तो ओ देखिए यहाँ पर है और डी यहाँ पर है, दोनों के बीच में सारा सिंबल को देखिए, क्या एक दूसरे के इधर उधर अपोजिट खड़ा है? यहाँ देखिए ग्रेटर देन इक्वल टू, यहाँ देखिए less than equal to, opposite खड़ा है। कैसे खड़ा है? अपोजिट खड़ा है। आपको ना क्या करना है, आंख बंद करके काट देना है, ये गलत होगा। ई लेस देन सी को आप देखिए, यहाँ पर ई दिया गया है और यहाँ सी दिया गया है, बीच में सिंबल को देखिए, क्या एक दूसरे के तरफ पीठ दिखाकर खड़ा है? देखिए देखिए देखिए, कहीं इक्वल टू यूनिवर्सल सिंबल होता है जिसके अंदर सारा सिंबल समा सकता है। इक्वल टू को कंसीडर नहीं करना है, वो हर जगह जायज है। तो इक्वल टू को छोड़कर भी देखिए सब एक दूसरे के तरफ फेस करके खड़ा है, इधर लेफ्ट साइड। तो भैया यहाँ पर क्या करना है आपको, ई लेस देन सी में ई लेस देन सी बिल्कुल सही होगा, बिल्कुल सही होगा। और कैसे? तो जो स्ट्रिक्ट सिंबल माना जाता है वो माना जाता है केवल इक्वल टू और केवल ग्रेटर देन, सॉरी केवल लेस देन और केवल ग्रेटर देन। तो ई लेस देन सी है ना, स्ट्रिक्ट सिंबल क्या है, लेस देन है, तो ई लेस देन सी मेरा बिल्कुल सही हो जाएगा भैया। तो ये तो सही हो गया, तो ओनली टू is true. देखिए आप कितना आसानी से ये पांच क्वेश्चन को हम लोग कर चुके हैं। नेक्स्ट हम लोग अगला पांच क्वेश्चन को करेंगे छः से दस, और वो रहा यहाँ। चलिए पहला हम लोग छः नंबर को करते हैं। अब सिक्स नंबर में क्या दिया गया है, एफ ग्रेटर देन डी। पहला को उठाइए, सिक्स का कंक्लूजन को पहला part F greater than D. अब देखिए यहाँ पर एक ही स्टेटमेंट है भैया, एफ और डी को पकड़ लीजिए और बीच के सिंबल को चेक कर लीजिए, सब एक दूसरे के तरफ फेस करके खड़ा है।
राइट साइड। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि क्या बोला था, एफ ग्रेटर देन डी और एफ यहाँ है और सभी ग्रेटर देन है और डी है, तो ये बिल्कुल सही होगा। और दूसरा जो है वो क्या है, पी लेस देन डब्ल्यू है। क्या है friend, P less than W. जब यहाँ पर पी दिया गया है और डब्ल्यू दिया गया है, दोनों के बीच के सिंबल को देखते हैं, ये देखिए ग्रेटर देन ग्रेटर देन, ये देखिए लेस देन, एक दूसरे की तरफ पीठ दिखा दिया, काट दीजिए, होगा ही नहीं, ओनली वन। अब हम लोग फ्रेंड्स सेवन नंबर को कर लेते हैं। सेवन नंबर को चेक कीजिए, H greater than B, H को पकड़िए, बी को पकड़िए, एक ही स्टेटमेंट में काम हो रहा है, बीच में सिंबल को चेक कीजिए, देखिए एक दूसरे की तरफ पीठ दिखाकर खड़ा है भैया बीच में, गलत हो गया। आप देखिए कितना जल्दीबाजी में क्वेश्चन को किया जा रहा है, आपको बिल्कुल समझ में भी आ रहा होगा। एफ लेस देन एस, अब यहाँ देखिए एफ लेस देन एस दिया गया है भैया, और यहाँ एफ और एस को पकड़ लीजिए और सिंबल को चेक देखिए, एक दूसरे के तरफ मुंह फेस पीठ दिखाकर खड़ा है, मतलब क्या है, एक दूसरे के तरफ फेस कर दिया, एक दूसरे के तरफ पीठ दिखाओ या एक दूसरे को फेस करो, गलत ही होता है। ये भी गलत हो गया, ये नाइदर नॉर लग गया, neither nor, neither nor, four number neither nor लग गया। देखिए आप कितना आसानी से हो रहा है क्वेश्चन। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर देखते हैं स्टेटमेंट आठ का। स्टेटमेंट आठ को देखिए, एक ही स्टेटमेंट है, Q greater than equal to F दिया गया है, तो एट नंबर को करेंगे, यहाँ एट लिख देते हैं ऐसे और करते हैं Q greater than equal to F। अब Q और F को पकड़िए और देखिए यहाँ पर ग्रेटर देन इक्वल टू, यहाँ इक्वल टू है, तो इसका मतलब Q greater than equal to F होगा, क्योंकि Q greater than equal to R।